आज तो बड़ी दुविधा है कि पहली हेडलाइन कौन सी हो जीडीपी गिर करके 5% हो गया ये बड़ी हेडलाइन है या देश के 10 सरकारी बैंकों को अब विलीन करके 4 बैंकों में तब्दील कर दिया गया है अपना अपना च्वाइस है मीडिया अपने अपने हिसाब से साल के पहले कौर्टर का जो जीडीपी का नंबर आया है वो 5% है जो पिछले साल के इसी कौर्टर के मुकाबले बहुत कम है और ये 7 वर्षों का लोएश्ट है इससे क्या पता लगता है जो डेटा आया है उससे ये पता लगता है कि मैनुफेक्चरिंग बुरी तरह से गिर लेकिन जो सबसे डरावना आकड़ा है वो ये है कि प्राइवेट कंजम्शन गिर करके 3% पर आ गया है जो पिछले साल इसी अवधी में 7% के आसपास था प्राइवेट कंजम्शन ही हमारे देश की एकोनमी को चलाता है तो हमारे हाँ अगर कंजम्शन कोलैप्स हो गया है त लोग डीब डिसकाउंट देंगे ताकि किसी तरीके से सेल्स पिक अप हो जाएं लेकिन अगर मुझे ये स्लोडाउन की जानकारी है और अगर जानकारी है कि शायद ये स्लोडाउन जल्दी से रुकने वाला नहीं है तो हो सकता है कि आगे और डिसकाउंट मिलने वाला हो त अगर मैं अपनी खरीदने की डिसिजन को पोश्टपोन करता हूँ, इसका मतलब यह है कि फिर कंजम्शन और डिमांड पिक अप नहीं होगा और इसका देश की अर्थववस्था पर आने वाले कुछ और क्वार्टरस में बुरा असर बना रह सकता है। अब एक और चर्चा चली है कि शायद पहली बार सरकार में एक अकनॉलिजमेंट आया है, एक रिकर्जिशन आया है कि हाँ देश मंदी की गरफ्ट में है, इसको रोपने के लिए कदम उठाए जाने चाहिए। कुछ कदमों का अनॉसमेंट आया है, लेकिन उसमें बड़ा प्रश्न है, बड़ा प्रश्न यह है कि आज का कोई भी सरकारी एक्षन कंजम्शन और डिमांड की प्रॉब्लम को टैकल कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो जो FDI का अनॉसमेंट आया है, वो डिमांड की प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं करता, वो सिर्फ आपकी कुछ सहुलियतें बढ़ाता है और यह सारे लॉंग टम प्रजेक्ट होते हैं एक दिन में बन करके नहीं आते हैं। दूसरी बात है, PSU Bank के रिफॉर्म का जो सिल्सिला चला और आज जो एक बड़ा अनॉसमेंट आया, उसका यह अर्थ नहीं है कि यह मंदी के रिस्पॉंस में आया है, इसको बिग बैंक रिफॉर्म के तौर पर प्रस्तुत भले ही किया जाए, लेकिन आपको याद दिला द जो जो उस वक्त यह अनॉसमेंट नहीं आया, और उमीद थी कि सरकार जब पावर में आएगी दुबारा तो तुरंत यह अनॉसमेंट आ जाएगा, दरसल उसमें भी तीन महने और लग गए है, इसको डिले ही समझिएगा, सबसे बड़ा सवाल एक और है, कि एक और बड़ा एनॉसमेंट किया था, सरकार ने वो था कि एफपी आई और डी आई के कैपिटल गेंज पर सरचार्ज युथा, टेक्स के ऊपर जो सरचार्ज था, वो हटा लेंगे और इससे शेर बाजार का मूट ठीक हो जाएगा, और शायद उसे भी एक अच्छा सिगनल जाएगा, क्य लेकिन यहां भी बैड न्यूस है, और वो बैड न्यूस यह है कि एफपी आई इस पूरे हफ़ते में नेट सेलर रहे हैं, आज थोड़ी खरीदारी हुई है, लेकिन उसको भी सीरियसली लेने के जरूत इसलिए नहीं है, क्योंकि वो ग्रह फिनांस में शेर बेचने के कार है, तो आने वाले दिनों में ऐसे और अनॉसमेंट आते रहेंगे, बहुत जल्दी ही किसी तरीके से क्रेडिट आफटेक हो जाए, जो की लोएष्ट पर है, उसके बारे में अनॉसमेंट आएगा, रियल इस्टेट जल्दी जॉब क्रिएट कर सकता है, उसके बारे में कि अगर आप टेक्सेशन में डीप कट नहीं करेंगे, छोटा मोटा नहीं, डीप कट नहीं करेंगे, तब तक आप कंजम्शन को बूष्ट नहीं दे सकते, डिमांड नहीं आ सकती, प्रोडक्शन नहीं बढ़ सकता, और इन्वेस्टमेंट को एक जो छलांग चाहिए, वो जोना ये चाहिए, कि इस वक्त टेक्स की रेट में बड़े पैमाने पर कटवती कर दी जाए, उससे ही एक फंडामेंटल बदलाव आएगा, बाकी जो बदलाव आने वाले दुनों में आप पेश करेंगे, आप कहेंगे कि ये रिफॉर्म बहुत बड़ा है, दूसरे जो सि है, और ये फंडामेंटल चीजों को नहीं बदलता, एक और लफज आप सुनते हैं, कि ये साइक्लिकल है या स्ट्रक्चरल है, ज्यादा विवाद ये रहता है कि ने जी सायद ये साइक्लिकल होगा, वैसा कुछ नहीं है, अब समस्यां स्ट्रक्चरल पैदा हो गई है, और मूल रूप से घरलू फ्रेक्टर्स पर आधारित है, और उसी पर से चलेगी, और अगला जो एक पड़ाव होगा, टैक्स के डीप कट के अलावा, वो होना चाहिए, सरकार के कैपिटल एक्सपेंडिचर में जो लगातार गिरावट आई है, उसमें तुरंत यू टन मारा ज होंगे, और जब एक्सपोर्ट पर एग्रसिव होने की बात होगी, तो इस ओफ डूइंग बिजनस, स्पेशल एकोनोमिक जोन, लैंड और लेबर के जादा बड़े सवाल खड़े होंगे, उनको एड्रस करेंगे के नहीं करेंगे, नेट नेट दरसल परिस्थिती अब जो ह है, थोड़ी सी अरजेंट है, थोड़ी सी इमर्जेंसी वाली है, और यहां पर होमियोपैथी का उपचार बिल्कुल नहीं चलेगा, यह सारे बूश्टर डोज दरसल होमियोपैथी के में इंजेक्शन नहीं हो सकता, इंजेक्शन अलोपैथिक में होता है, जो इसलिए जरूरी है कि सरकार इस वक जो अपने ड्राइंग बोड पर बहुत सारी चीजों को ले करके बैठी हुई है, हमको ये जानकारी है कि गवर्नमेंट में इस वक्त हाइएस लेवल पर बड़ी थिंकिंग चल रही है कि अब क्या-क्या प्राइटी में किया जाए, उसमें में बड़ा साफ है कि अगर आप कंजम्शन को बुष्ट नहीं देते, टेक्स को कट नहीं करते, तब तक सेंटिमेंट बदलने वाला नहीं है और इन कामों को ज्यादा देर से नहीं करके अगले इसी क्वार्टर में करना चाहिए, वरना ये जो आशा है कि दो क्वार्टर क वो कहीं से पूरे नहीं हो पाएंगे